Hello everyone, welcome back to another video. तो आज की वीडियो की शुरुआत हो रही है बहुत ही बड़ी Controversy से। रिसेंटली जो दो तीन दिन पहले हुई है Controversy के Elvish yadav ने Maxtern को जाके मारा है और वो वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है कि Maxtern को Elvish yadav मार रहा है अपने दो तीन दोस्तों के साथ मिलके। तो वो वीडियो आप लोग को अभी मैं दिखाऊँ, काफ़ी वायरल हो रखी है हर जगह आप आई हुई है Instagram पे, तो ऐसे मतलब हर पेज पे हर explore पे आ रही है वीडियो। और मैं तुम लोग को दिखाऊंगा इस वीडियो में, तुम लोग खुद देख के बताना है गल, गलत कौन है और सही कौन है। बट हम अभी एक वीडियो को देख के नहीं कर जज कर सकते कि कौन सही है या गलत है, because Elvish yadav अगर आए इतने एग्रेसिव हुए हैं उसके पीछे तो कोई रीज़न होगा ना यार, ऐसे ही तो कोई नहीं आके मारने लग जाएगा, उसके पीछे कोई ना कोई तो रीज़न होगा। और वो रीज़न अभी हम देखेंगे, दोनों तरफ की बात देखेंगे, मतलब दोनों तरफ की साइड से जो स्टेटमेंट आई है हम देख देखेंगे, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि कौन सही है कौन गलत है। ये देखो अभी तुम लोग को दिखाता हूँ, ये वीडियो आई थी,
Another day and another controversy of Elvish Yadav. Elvish Yadav ने Maxtern नाम के क्रिएटर और यूट्यूबर के साथ मारपीट की, अपने पाँच से सात, I think ज्यादा, शायद दस लोगों को ले जाके Maxtern की मारपीट की, उसे काफी मारा पीटा। As we can see in this video, Maxtern ने कल रात को एक वीडियो भी पोस्ट किया था जिसमें उसने कहा कि Elvish yadav अपने साथ कुछ लोग लेकर आया था और काफी मारपीट की। तब लोगों ने उस चीज को सीरियस नहीं लिया, उन्हें लगा कि शायद Maxtern ऐसे ही बोल रहा है। But today the video came out and it's horrendous. आपको बता दें कि Maxtern ने ऑनलाइन Elvish yadav को कुछ बोला था, कुछ टॉन्ट मारा था ट्विटर पे, जिसके बाद एल्विश गए और, अ, Maxtern को काफी ज्यादा मारा पीटा। अपने जो, अ, वो साथ लोग लेके गए थे, आठ दस लड़के लेके गए थे उनके साथ। Also it is seen that at the end of the video Elvish Yadav जान से मारने की धमकी भी देते हैं Maxtern को, जान से मार दूंगा तुझे, और सॉरी का वीडियो भी बनवाने की कोशिश करते हैं, पर Maxtern doesn't make that video.
बाकी तुम लोगों ने वीडियो देख लिया, बट अब इस वीडियो के बाद जो बात आती है सबसे पहले जहन में कि इसमें सही कौन है गलत कौन है। देखो इसमें मैंने दोनों तरफ की स्टेटमेंट सुनी है, एल्विश की भी सुनी है और Maxtern की भी सुनी है, बट जहाँ तक मुझे जो सही लग रही है वो Elvish yadav, because जो Maxtern है ना उनको आ, कम से कम आठ महीने से पोक कर रहे हैं और उनके खिलाफ जो पोकिंग है इतनी बढ़ गई कि उन्होंने रिसेंटली ट्विटर पे ऐसे गलत गलत ट्वीट किए हैं, ख़ासतौर पर उनकी मम्मी के लिए, Elvish yadav की मम्मी के लिए इतने गलत ट्वीट किए हैं। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे बिल्कुल सही Elvish yadav ने किया इनके साथ, क्योंकि इस चीज़ का कुछ ना कुछ तो रिएक्ट होना ही था, तो ये बिल्कुल सही किया उन्होंने। जबकि आप अगर आप किसी की भी मम्मी के बारे में ऐसे ट्वीट करोगे, जाहिर सी बात है अब आगे से बंदा रिएक्ट तो करेगा ना भाई, जाहिर सी बात है। और ऊपर से आप देखो कर भी किसके साथ रहे हो, जो एच आर छब्बीस गैंग चला रहा है भाई, उसकी एच आर छब्बीस गैंग है, Elvish yadav से आप पंगा ले रहे हो, जाहिर सी बात है पंगा लेने का नतीजे फिर आप यही देख लो, आ, आपको मारपीट ही मिलेगी। और क्या, क्योंकि वो गैंग गैंगस्टर है भाई, वो हरियाणा में एच आर छब्बीस गैंग बहुत फेमस है Elvish yadav के नाम से। और भाई सबसे मेन चीज़ तुम लोग एक चीज़ देखो, जब वो Elvish yadav आए हैं तो एक देखो रिकॉर्ड हो रहा है भाई, वो कैमरा पड़ा हुआ है, उसको ये पहले से ही पता था कि ये होगा, मैं रिकॉर्ड कर लूँगा, बाद में मैं सिंपैथी कार्ड खेलूँगा, जो जनता है अवाम है वो मुझे सिंपैथी देगी कि नहीं इसको पीट के गया ये। अगर अगर एक्चुअली में ये होता तो वहाँ कोई कैमरा नहीं होता, ये प्री प्लान्ड है भाई, ये जितना भी कुछ है उसने जानबूझ के पोकिंग की, उसने फिर उल्टा रिएक्शन में आ, उसके साथ ऐसा भी मारपीट की। वैसे इस बात को एक एक दिन हो चुका है, एक दो दिन बीत चुका है, बट अभी जो सीन है ना, जो अभी करंट सिचुएशन है वो बिल्कुल सेटल डाउन हो चुका है, सुलह सफाई भी हो चुकी है। और तुम लोग को एक पोस्ट दिखाता हूँ जो अभी उन्होंने रिसेंटली पोस्ट करी है, स्टेटमेंट के बाद डायरेक्ट इन्होंने ये वाली पोस्ट करी है, ये देखो, ये Elvish yadav ने पोस्ट करी है, 1.4 मिलियन लाइक्स हो भी चुके हैं। और बाकी इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। हाँ, चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और लाइक शेयर भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।